कि नमस्का मेरा विना मिनस न्यूज लाई में आप सभी का स्वागते आए देखते आज की सबसे पड़ी खबर भारतिय जनता पार्टी में गोपाल अग्रवार के कॉंग्रेस से आने से गोणिया की राजनिटी में उतल फुतल मच गई है जिसके चलते गोणिया के भाषबा और कॉंग्रेस के कार्यकरताओं में सब ब्रह्म की स्थिती निर्माण हो गई है आए देखते हैं गोणिया शहर में क्या कहते हैं आमादमी अब कुछ स्थानिय लोगों से यहां चर्चा करने के लिए पहुंचे हैं लोग इस प्रवेश को किस तरीके से देख रहे हैं और इसके प्रती लोगों की क्या प्रतिक्रिया है गोपाल अगरवाल भारती जनता पार्टी में आये हैं तो आपको क्या लगता है कि याने ये कैसा सही है कि गलत है ये बिलकूर भारती जनता पार्टी ने जो आमदार को लिया है ये बिलकूर गलत है भारती जनता पार्टी के अनेक कारेकरताओं ने अनेक दिन 30 सालों से राचकारन कर रहे हैं और जो गुंदिया विधान सभा छेत्र में जो जमीन तक नहीं थी उसमें सन्मानिये अमारे इनोज जी अगरबार जब गुंदिया में पहर उनने रखे और भाजपा की कई कॉंग्रेस के कई राष्टवादी के एक इनोज भव के नेतरुकतों को देखते हुए कांग्रेस को राष्टवादी को रामराम करते हुए उनके नेतरुकत में भारती जंटा पार्टी में आये और आज जो एक जितने की एक उमीद पूरे गूंदिया विदान सबा छेतर में, हर गाउ गाउ में, खेड़े खेड़े में, गल्ली गल्ली में, सार में, मोल्ले में, हर आम आदमी के नाम पे सिरिफ इनोज जी अगरवार, आज एक व्यक्ति गत्ष भी हो गई है और ऐसे परस्तिती में, गोपाल दाजी अगरवार को जो भारती जनता पार्टी ने जो पद में लिया है, ये भारती जनता पार्टी को बहुत बड़ी इसकी चुनोती, आने वाले विदान सबा में भोगना पड़ेगा, ये मेरा खुद का मत है क्या नाम है आपका? रितेश मेंडे आपको लगता है कि वो अपनी जो सीट है, जो उनका विदाई की पद है, वो यहां भाचपा में आकर भाचपा में फिर से विदाईक बनने के लिए वो यहां पहुँच रहे हैं? हाँ, वो इसे ही कर रहे है, वो मंद्रीपद के लिए हासिल करना चाहते हैं? क्या नाम है आपका? क्या बोलू? गोंदिया की राजनीती में हाली में 10-15 मिट पहले भूचाल आये हुआ है, स्तानिय विदाईक गोपाल अगरवाल कॉंग्रेस से सिधे बीजेपी में शिप्ट हो गया है, तो इस पर आपकी क्या राए है? यह तो सब राजनीती है, अभी पुरदेश के अंदर पे लोग अपना दर बदल दी है, चोटा सा गुंदिया सहर है, बराबर, लेकिन काफी दिनों से जो कॉंग्रेस की यहाँ धूरा संबाले हुए थे, जो कॉंग्रेस को यहाँ मजबूता से संगरदन को खड़े के अपने चेंज कर लेते हैं, आपको भी लगता है कि उनको राजनीती जैसी होती है, बहु राजनीती के इसमें, अभी हाली में एक भूचा लाया हुआ है, जिसमें यहाँ के जो स्थानी विदायक, कॉंग्रेस की विदायक वो भारतिय जंता पाटी में प्रविश्की है, त तो कॉंग्रेस में एकर भी तो भी कास कर सकते हैं, जिसमें इसलिह नहीं हो जा रहे है, तो ऑपको क्या लगता है, जीतने के लिए यहाँ से उनको पद़ता डर लग रहे हैं, कि कॉंग्रेस में अगर वो रहे है तो वो हार जाएंगे, जलने वाल बातनी है, तो जलने वो तो बोलते है कि मैं किसी पार्टी में जाओ काम वही करूंगा अच्छा ने काम तो करेंगे लेकि वाकिर क्यों कॉंग्रेस से भाजपा में क्यों आ गया है अजया कि अब आप सामने मेरे एक मित्र ने यहां के जो दर्शक है उन्होंने हमें बताया कि रास्ट वह ने जो क राजनीती एक बहुत बड़े पैमाने पर गर्मा चुकी है यहीं वो गोपाल अगरवाल है जिनोंने जिल्ला परिशद में कॉंग्रेस और भाजपा की यूती करकर सरकार बनाई हुई है लगबग ये तो तही था आज से पाट साल पहले तह था कि यहां ऐसा कुछ होने वा कॉंग्रेस के प्रवक्ता भी है और जिला कॉंग्रेस के प्रवक्ता भी है और साथ में वरिष्ट पत्रकार भी है तो हम पत्रकार के नाते हम उनसे इस पर चर्चा करते हैं कि उनका क्या नजरिया है पत्रकार का क्या नजरिया जैसा कि यहां के जो उस्तानिय विधायक है तो अभी अभी कुछी मिंटों पहले भारतिय जन्ता पार्टी में आ गए कॉंग्रिस छोड़ कर तो अजब पत्रकार आप क्या सोचते हैं कि यहां की राजनीती में क्या बदलाव आए हुए कि किसी की जाने से कॉंग्रिस न आज तक के मरी है न मरेगी और आप भी पत्रकार आए मैं भी पत्रकार हूँ मेरा तो यह मानना है कि इथियास दूर लिखा जाता है वह ही मानदारों का लिखा जाता है बेहिमानों धोके बाजवा और गद्दारों का इथियास नहीं लिखा जाता रही गोपाल अगरवाल के कांग्रेस प्रवेश की बाद, तारीक पर तारीक पर तारीक पर तारीक पर तारीक पर तारीक पर तारीक दो महिने से यह जो नवटंकी चली, आज से आठ महिने पहले मैंने सहीद भोला कांग्रेस बहुन की सबा में, कांग्रेस जनों की सबा में इ यहां कि जिला कांग्रेस है उसके साथ धोका बाजी होगी। और इतना जबर्दस भख्का लगेगा, कि तुम को अपनी कमर सीधी करने में कम से कम शे मइने लगें। तो क्या लगता है कि यहां की जो कांग्रेस है अभी वो अपने आपको। लेकिन यहां कि जो कार्य करता हो कि जो उनके कार्य करता है जो भाजपा में चले जाएंगे फिर कार्य करता होगी कम तर्ता होगी इस पर क्या आपकी राये हैं कांग्रेस में कार्यकरता ओकahu कि कम तरता कभी नहीं रही है और पिर मैं आप से कहता हूं कि जो आप कम तरता की बात करते हैं किसी के जाने से कभी पार्टी को फ़रक नहीं पड़ता पार्टी में चुनाओ abei आया राम गया राम की राजनीटी चलते रहती है अब और मेरा तो यह मानना है कि महातमा गांदी की कांगरेश का जो सच्चा सिपाई है वो कभी धोके बाज और मौका पर अब रस नहीं हो सकता तो लगबाजी तो लगबाजी और तबसे बड़ी बात यह कि गोपा लगड़वाल का जहात सवाल है मैंने आज तक के गोपा लगड़वाल को कांगरेर्शी माना ही नहीं है और इसलिए नहीं माना है, क्योंकि आपको ख्याल होगा, कि MLC का पहला इलेक्षन जो हुआ था, वो इलेक्षन इन्होंने निर्दली रूप से लड़ा था, कांग्रेस के उम्मीदबार के खिराब, पार्टी ने इनको 6 साल के लिए निसकाजित किये था, अपने अपने स्वा समाई इन्होंने करके रखा था, हिंदुस्तान में कहीं भी बीजेपी और कांग्रेस का समझाता नहीं है, गुंदिया में ही क्यों हुआ? अच्छा, यहां की जीला परिशन में, जीला परसे, इसके पहले नगर परसे चलाया है, इसलिए मैं तो इसको कांग्रेसी मानता ही इनकी जो विरोधिया पार्टी है नैशनल लेवल पर और इनकी यहां स्तानिय लेवल के जो राजनीती हों साथ गाड़ रहे तो लगबग जैसे अभी हमारे साथ जो वरिष्ट पत्रगार है, इन्होंने हमें अभी बताया कि यहां की जो राजनीती है, वो आल्रेडी सुनि तरीके से चलाई जा रही है, और लगबग यहां की जो राजनीती में जो अभी जो भूचाल आया है, वो उसके पहले भी हमारे पत्रगार जो वरिष्ट पत्रगार है, इनको वो आल्रेडी पता था कि ऐसे कुछ होने वाला है, और उसी के चलते हैं, यहां की जो लोकल विधान सभा की राजनीती में जो भूचाल आया हुआ है, जिसमें यहां के जो स्तानिय कॉंग्रेस के विधायक थे, वो अभी कुछ मिंटो पहले ही भारतिये जनता पार्टी में आ चुके हैं, तो ऐसी स्तिती में हम जानने का प्रैस कर रहे हैं, गोंदिया के शहर के वो तो विकास कॉंग्रेस में भी रहकर कर सकते थे ना, पास साल से सत्ता नहीं है, सत्ता विपक्स की है, फिर भी तो देखिए पिछले पांच वर्शों में अमने गोपाल जी को विकास करते हैं, तो विकास करते हैं, विकास करना जानते हैं, विकास के लिए ही जाने जाते आज जो उनकी पहचान है जो आज हम जो लोग उनके लिए बोल रहे हैं जब यहां के आम जंता कह रही है कि गोपाल अगरवाल जी एक अपने आप में विकास पूरुश है लेकिन उनको फिर पार्टी की क्या हो शकता याने कॉंग्रेस में रहे हैं या बात बताईए जब पार्टी में हाली में गोपाल अगरॉल जी का प्रवेश हुआ है तो इसके क्या लगता है आपको प्रवेश हुआ है उनका वारते जंटा वारते में वह कुद हम बदाई देते हैं और जो काम जो रुके हुए है जैसा कॉंग्रेस में भी थे तो वह विधाय की ते अभी भाजपा में आपको लगता है कि वह इस बार यहां का जो कॉंग्रेस का संगटा ने याने वह काफी भी खो चुका था लेकिन इसलिए वह भाजपा में आए है लगबग देखा जाए तो यहां की जो कॉंग्रेस है वह पूरी तरह से अंधरूनी तोर पर खतम हो रही थी ऐसा अंदेशा यहां के जो विधायक है गोपा लगरौल जी उन्हें लग रहा था और इसी के चलते उन्होंने भाजपा में प् सिंदी आप आज ही प्रेस्टोर से डाउंड़ करें और हमारे चैनल को लाइन सब्सक्राइब शेर करना बिल्गुल भी ना मुले तब तक के लिए बने रिए मेंस निव्स के साथ अन्या बाद